पूरी वीडियो आप भी एंट तक सुरूर देखिएगा और एंट तक देखने के पास जो भी प्रॉड़क्ट आपको सबसे अचा लगे उसके लिए एक लाइक तो जुरूर कर देना और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलना तो आज मेरे पास सबसे पहले है यहां यह एक छोट आसा Watermelon Piece जो कि यहां पे पूरा Green and Red कलर का है जैसे Actually में एक Watermelon का Cutting Slice होता है एकदम यहां पे Watermelon लुप का और यह एक शापनर है जिसमें हम अपनी Pencil यहां पे शापन कर सकते हैं और पूरी Pencil का Dust इसके अंदर कलेक्ट हो जाएगा तो यह एक Pencil शापनर जो कि Water Watermelon के लुप में है जिसमें हमारा पूरा एक Dust Collector Shapner है सारा Dust इसके अंदर कलेक्ट हो जाता है और इसको हम Easily ऐसे Open कर सकते हैं जिससे हमारा सारा Dust हम बाहर निकाल लेंगे तो यह एक Dust Collector Shapner जो की है Watermelon के लुप में नेक्स मेरे पास यहां पे है एक यह Pencil Box जो की है बहुत ही यह Blue Color जिसमें बिल्कुल Plain Look है और Front Look पे यहां पे है हमारी 4-4 Disney Princess के पिच्चर जिसमें एक यह वाली जिसने Blue Color का Gown फिर यह वाली जिसने Purple Color का Gown और एक यह Mermaid Princess और यह एक Yellow Color के Gown वाली Princess तो यह Overall 4 Princess के पिच्चर इसके उपर बनी हुई है यहां पे हामें मिलता है सब से पह होल्ड कर सकते हैं और यहां पे सारी Pencils Easily आपकी आजाएंगी और इसको हम यहां पे बंद कर सकते हैं Second यहां पे हमें मिलता है यह वाला Compartment जिसमें हमें यहां पे यह दो बाटन मिलते हैं जिसको प्रेस करके हम यह Compartment खोल लेंगे और यह देखिए यहां पे तो मुझे मिल हैं के के फन और यह है हमारा डसर जिससे हम यहां पे cleaning भी कर लेंगे सो यह एक वाइट बोर्ड यहां पे हमें मिलता है और यह उसके साथ आमारा डस्ट और और बनी हुई है यहां पे बाबी पिचुर्स बाबी की पिच्चुर्स तो है ना मेजिंग आएं इधिक हमारा बंद देखिए कितने प्यारी pencil box है next मेरे पास यहां पर है guys यह एक प्यारा सा eraser का pack जिसमें मुझे मिलती है carrot की shape की eraser यह पूरा pack भी carrot की shape में बना हुआ है जिसमें यह orange color का और उसके उपर यह green color की grass भी बनी हुई है so overall यह पूरा एक carrot की look वाला eraser का pack जिसमें हमें मिलती है four four eraser इसको हम open करेंगे यहां से तो हमें मिल जाएगी यह four erasers जोकी है सारी एक चैसी erasers जोकी हमें मिलती है यहां पर carrot की shape ने यह रेखिए यह हमारी first यह हमारी second यह हमारी third and fourth यहां पर चार-चार erasers हमें मिल रही है और चारो यहाँ पे carrot look में है जिसके ऊपर यहाँ grass बनी हुई है और नीचे यहाँ मिली हुई है एक पूरी carrot और यह पूरा carrot का look बना हुआ है यह 4-4 eraser इसे तो हम अपनी pencil box में अपने चोटी चोटे compartments में भी रख सकते हैं है ना cute नेक्स मेरे पास यहाँ पे है यह एक smiley जो की है blue color का और यह है एक पूरा smiley जिसकी पूरी यहाँ पे तीथ दिख रहे हैं और यह भी एक dust collector sharpener है जिसमें हमें यहाँ मिलता है शापनर जो की है एक dust collector sharpener इसमें हम अपनी pencil sharpen करेंगे और यह पूरा dust इसके अंदर collect हो जाएगा जिसको open करके यहाँ से हम अपना dust clean कर सकते हैं तो यह एक dust collector sharpener है जो की यह smiley के look में है next हमारे पास यहाँ पे है यह एक highlighter marker जो की यहाँ पे है football के look में यहाँ पे हमें मिलता है एक football नहीं sorry basketball के look में यहाँ पे यहाँ पे यह प्यार इसे brown and black color के look में यह देखिए यह पूरी एक basketball है जैसे कि पूरा एक real basketball होता है पिलकुल वैसे round round basketball है और इसके नीशे हमें मिलता है यह एक highlighter marker इसके उप्तर एक प्यारा सा smiley भी बना हुआ हुआ है और यह है highlighter marker जिसको open करके हम यहाँ पे work कर सकते है कुछ इस तरीके से यह पूरा open हो जाएगा और यहाँ पे इस marker से हम यहाँ देखे कितना easily इसको highlight कर सकते है और यह काफी जादा shiny color भी है तो यह मेरा purple color का highlighter जो कि यहाँ पे basketball के look में है एक और ball के look में मेरे पास highlighter है जो कि है यहाँ पे यह वाली और यह एक football है जो कि यहाँ पे white and green color के look में है इससे तो football भी खेल सकते है जिसमें हमें मिल जाता है इसके नीचे यह green color का highlighter और इसके उपर भी देखिए यह smiley picture है तो यह एक green color का highlighter जिसको open करते ही यहाँ पे हमें मिलता है कुछ ऐसा color यह देखिए यहाँ पे यह greenish color यह भी बहुत इसंदर है इसको भी हम बन कर लेते है और देखिए यह marker हमारा highlighter कितना प्यारा है नेक्स मेरे पास यहाँ पे है एक और pencil box जो की है यहाँ पे watermelon की ही cutting slice look में देखिए इसके उपर पिटाया, enjoy the hot summer भी लेखा हुआ है और यह है पूरी pink color की और इसके उपर हमें purple and white color का पूरा slice look बना हुआ मिलता है और इसमें मुझे मिल जाते हैं दो साइड से open होने वाले compartment यहाँ पे जो look है वो बहुत ही सुन्दर है जो कि बिल्कुल एक cutting slice look में है इसमें से एक look हम open करेंगे तो यह है हमारा front part जिसमें हमें मिलता है इसके अंदर white and pink color का combination इसमें हम अपनी pencils भी attach करके रख सकते हैं इसमें easily मेरी 1, 2, 3, 4, 5 pencils easily आजाएंगी और इसके नीचे मुझे इरेजर, शापनर, सब कुछ हम रख पाएंगे दूसरे साइड में हमें मिल जाता है कुछ ऐसा look जिसको open करते ही हमें मिलता है plain area इसमें हम अपनी pencil, eraser, color, शापनर या पिर अपने wax crayon सब कुछ रख सकते हैं तो overall यह दूरों साइड से open होने वाली pencil box नेक्स मेरे पास यहां पर है यह छोटी सी stationary kit जोकी है Sophia the first princess की stationary kit और यह बहुत ही simple और sweet सी princess की यहां पर यह kit है जिसके उपर यहाँ Sophia princess की पूरी picture बनी हुई है और उसका पीछे castle भी बना हुआ है तो overall यह बहुत ही प्यारा look दिख रहा है और front के उप में भी हमने यह सारी princess के pictures दिख रही है चलिए इसको open करते हैं open करते ही यहाँ पर हमें मिलता है यह कुछ इस तरिखे का normal सा यह एक stationary kit जिसमें हमें basic stationary products मिलते हैं सबसे पहले मिलता है यह एक scale जोकी है 15 cm long scale और इसके उपर यह है stationary यहाँ पे Sophia princess के picture वाली और यह एक scale है जिसको हम fold भी कर सकते हैं next यहाँ पे है हमारे पास यह दो यहाँ पे pencil जोकी है यहाँ पूरी round shape की काफी पकी pencil और इसके ऊपर भी Sophia the princess की देखिए कितनी सारी picture बनी हुई है यहाँ पूरी pencil पे Sophia की picture बनी हुई है next यहाँ पे हमें मिलता है यह एक यहाँ पे शापनर जोकी है यहाँ blue color का शापनर जिसमें हम अपनी pencil शापन कर लेंगे और last but not the least यहाँ पे मिलती है एक यह white color की eraser जिसके ऊपर यहाँ पे बनी हुई है Sophia princess की picture तो है ना पूरी amazing से stationery एक छोटी से kit में जोकी बहुत क्यारी है next मिले पास यहाँ पे है यह Hello Kitty का शापनर जोकी है पूरा round round shape का शापनर और यह पूरा एक transparent look में है जिसके ऊपर Hello Kitty की picture बनी हुई है और back side से आपने हाँ पे शापनर भी देख सकते हो आप easily यहाँ पे अपनी pencil शापन कर सकते है और साथ ही साथ जो भी dust होगा उसको हम clean भी कर सकते है तो यह एक dust यहाँ पे साथ साथ निकलने वाला शापनर next मिले पास यहाँ पे है एक और शापनर जोकी है एक twin शापनर जोकी है doms का एक शापनर यह दिखे overall यह पूरा एक कॉमबो है जिसमें हमारी pencil easily शापन हो जाएगी क्योंकि यहाँ दो दो लुक वाले शापनर्स है तो यह प्यारे प्यारे व्यू blue color के शापनर कॉमबो next मिरे पास है यहाँ पे spider man का यह छोटा सा पाउच जोकी है एक wallet और इसके उपर यहाँ पे spider man की बहुत सारे pictures बनी हुई है और यह पूरा red color का पाउच है इसको चलिए open करते हैं open करते ही यह देखिए यहाँ पे मिलता है कुछ ऐसा look जिसके उपर हमें मिल जाते हैं यह spider man की picture one two and three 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 तीन तीन यहाँ पे spider man की pictures मिल रही हैं जो की पूरी amazing pictures है तीनों में spider man और लोग लोग यहाँ पे look में दिख रहा है और यहाँ पे मिलता है हमें main product जिसमें हम अपनी pencil यहाँ पे पैसे रख सकते हैं अपनी money करण से रख सकते हैं और यह zip से हम उसको secure भी कर सकते हैं यह एक zip इसमें मिलती है जिससे easily आप जो है यहाँ पे अपना money secure करके रख सकते हैं यह रेखिए इसके बाद यहाँ पे मिलते हैं यह दो छोटे छोटे pockets और यह middle में एक transparent pocket जिसमें हम अपनी यहाँ पे सारे cards रख सकते हैं हैना amazing प्यारा सा look इसको हम रखते हैं side में next मिल पास है यहाँ पे एक और pencil box चोकी है यह सारी यहाँ पे yellow color की और यह है एक lock वाली pencil box जिसमें हमें lock भी मिलता है इसके उपर मिल जाती है यह प्यारी सी गुडिया प्यारी सी लड़की जिसमें अपने हाथ में एक छोटा सा speaker ले रखा है और यहाँ पे milk tea लिखा हुआ है और यहाँ पे milk tea की picture भी बनी हुई है back side से यह बिलकुल यहाँ पे yellow color का look है चलिए इसको open करते हैं इसका password है 346 तो यहाँ पे हम 346 को open कर लेंगे और यह pencil box तुछ इस तरीके से open हो जाएगी जिसमें हामें मिल जाएगा यहाँ पे यह white look वाला एक compartment जिसमें हम अपनी pencils रख सकते हैं यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5, 5 pencils हमारी easily आजाएगी और यहाँ पे हमारी erasers और shapners पी आजाएगी इसके जस नीचे मिलता है यहाँ पे एक और कम पार्कमेंट जिसमें हम अपनी यहाँ पे wax crayon यहाँ पे अपने crayon यहाँ पेंसिल कलर्स पी रख सकते हैं और इसको burn कर सकते हैं तो overall यहाँ पे यह पूरा product हमें यहाँ पे एक lock वाली pencil box में मिल जाता है next हमारे पास क्या है next है हमारे पास यहाँ पे यह एक crocodile वाला यह एक scale जो की पूरा crocodile की look में है यहाँ पे आप देखेंगे तो यह पूरा crocodile look में है और इसके उपर crocodile I am a ruler भी लिखा है और यह 11 cm long है कुछ इस तरीके का पूरा इसका look है back side पे आप देखेंगे तो यहाँ हमें एक mirror भी मिल जाता है जिसमें हम देखके अपने आपको high भी कर रही है और यहाँ पे दो magnets भी बने हुए हैं जिसको हम अपने किसे वी pencil box में attach कर सकते हैं यह दो magnet वाला एक यहाँ पर और इसके बार मेरे पास यहाँ पर हायलाइटर marker जो कि है यह fountain pen के लुप में और यह है yellow कलर का यह यह यहाँ पर highlight pen है इसको हम open करेंगे तो यह देखिए यह है yellow कलर का highlighter pen जिसको हम यहाँ पर highlight करने के लिए Son海 एक pen highlighter pen जोकी yellow color का fountain pen में है और यह हमारी pencil box में भी अच्छा लगीगा next मेरे पास यहाँ पे एक pencil box है जोकी है यहाँ पे bat की look में जिससे हम यहाँ पे cricket केलते हैं वो वाला यह पूरा bat look है जोकी है blue color का और यहाँ पे यह back side का look भी देखिए कितना amazing smooth है जो यह front look यहाँ पे कुछ इस तरीके से और back look कुछ इस तरीके से जो यह पूरा एक bat का look है इसको हम open कर लेते हैं open करते ही यहाँ पे सबसे पहले मुझे मिलता है एक scale जोकी यहाँ पे है 15 cm long scale जोकी मुझे already इस pencil box में मिला है और एक यह time table जिसको हम यहाँ पे भर के कहीं भी stick कर सकते है so यहाँ पे आप अपने pencil box रख सकते है यहाँ पे pencils रख सकते है scale रख सकते है और यहाँ पे आप अपना eraser यहाँ पे शापनर रख सकते है और इसको कर सकते हैं कुछ इस तरीके से बंद और यह पूरा यहां पिजमेट्री बॉक्स हो जाएगा आपका बंध है ना amazing next मेरे पास यहां पे है एक और amazing product जोकी है यह वाला यह है एक house की shape में छोटा सा शापनर जी है यह एक house की shape है जोकी यहां पे एक शापनर है और यह पूरा house का look बना हुआ है जिसमें इसके उपर एक प्यारसा panda भी है जो कि gate पर खड़ा हुआ है इसकी side में हमें windows भी मिल जाती है और यहाँ पर देखिए house के उपर यह छोटे से chimney भी बनी हुई है चलिए इसको कैसे use करते हैं देखते हैं इसके लिए मेरे पास है एक यह pencil जिसको हम यहाँ पर इस hole में insert करेंगे और उसके back side से हम यहाँ पर जो है यह एक आपका handle है जिसको हम यहाँ पर घुमाएंगे और यह पूरी pencil हमारी शापन हो जाएगी और देखिए कुछ इस तरीके से यह पूरी pencil शापन हो जाएगी और यहाँ पर हमारा सारा dust कलेक्ट हो जाएगा इसके back side वाले drawer में कुछ इस तरीके से तो यह पूरा drawer हमारा यहाँ पर यह देखिए कितने सारा यहाँ पर dust है और वो भी fine dust जो कि इसमें भढ़ जाएगा और इसको भी हम रख देंगे side में next के पास है यहाँ पर यह pencil square pack जिसमें मेरे को मिलती है unicorn की pencils जिसमें बहुत सारी unicorn की look की pencil मिलती है और यह सारी हमारे पास है green color की और यहाँ पर एक sharpener भी हमें मिलता है जो की है बिल्कुल simple sweet सा sharpener जो यह एक छोट सा green 6 7 8 9 10 11 and 12 यहाँ पर 12 pencils हमें मिल रही है मचो की है सारी यहाँ पर eraser के साथ जिसमें हमें सारी pencils में erasers मिल रही है जिसको हम निकाल के किसी और pencil में भी use कर सकते हैं और यह पूरा pencil look है हमारा unicorn का यह देखिए इन सब pencils के ऊपर unicorn की सुंदर सुंदर pictures बनी हुई है जिसके ऊपर यहाँ पर बहुत सारी unicorns है और उसके पीछे यहाँ पर हमें प्यारी प्यारी rainbows भी मिल रही है तो यह प्यारा सा पूरा unicorn की look वाली pencil का इसके बार हमारे पास क्या है इसके बार हमारे पास यह Doms का एक amazing stationery pack जो की है एक wow kit तो यह है Doms का wow kit जो की मिलता है 49 रुपीज में तो 49 रुपीज में यह Doms का wow kit में देखे क्या-क्या हमें मिल जाता है तो इसको हम open कर लेंगे open करते ही सारे products हम तबहले अपनी बासकेट में निकाल लेते हैं और देखे यह pack हो गया है खाली इसमें सबसे पहले हमें मिलता है यह Doms का wax crayon pack जिसमें मिलते हैं 12 shade के wax crayon color जो की हमें इसमें 10 रुपी के मिल जाते हैं इसको हम कर लेते हैं open open करते ही यह देखे इसमें यह सारे colors हमें और यह सब के सब हैं amazing wax crayon color देखे कितने प्यारे look में हमें मिलते हैं यह सारे colors और यह सारे colors आप यूज कर सकते हैं अपने wax crayon के जो है work करने के लिए और इसमें देखे हमें dark green light green red orange yellow pink blue purple सब color मिल रहे हैं तो आप भी इन सब का यूज करके अच्छी कर सकते हैं next हमारे को इसमें मिलता है Dom's का यह fusion extra super dark pencil जो कि यहां पे fusion pencil है और यह triangle shape pencil है जो कि इसमें हमें सिफ एक pencil मिल रही है इसके बाद हमें मिलता है Dom's का यह scale जो की है 15 cm long scale और यह है 5 rupee का scale जिसमें हमें मिल जाता है यह 15 cm long scale देखे कितना crystal and clear scale है इसके बाद हमें मिलता है यह एक Dom's का plastic crayon pack जिसमें हमें मिलते है 6 shade वाले plastic crayon और इसका price है 25 rupees तो यहां पे हमें मिलता है 25 rupees में 6 plastic crayon pack जिसमें हमें black color yellow color red color sky blue color green color और brown color यह सारे colors मिल रहे है और यह सब के सब यहां पे plastic crayon के looks में है देखे कितने प्यारे colors है next हमें यहां पे मिल रहा है यह हमारा एक pack जिसमें हमें मिल जाते है यहां पे sketch pen जो कि हमें मिलते हैं 6 color sketch pen और इसका price भी आप देखेंगे 10 rupees 10 rupees में sketch pen sky blue, black, yellow, green और यहां पे brown and red color में और यह हमें 6 sketch pen color मिलते हैं इसमें से हमें green color आपको देखेंगे इतना खोल के दिखाते हैं तो यह fine colors है बिलकुल कितना smooth color जल रहा है और कितना shiny color भी यह बहुत ही amazing यह फूरा color इसको भी हम रखते हैं next में रखो यहां मिलता है यह एक doms का pencil sharpener जो कि यहां पे है 3 rupees वाला sharpener और यह एक black color का sharpener यहां पे हमें मिलता है जो कि easily आप उसे sharpen कर सकते हैं इसके बाद हमें मिलता है doms का eraser 3 rupees वाली doms razor यह देखिए यहां पे dust free eraser हमें मिलती है और यहां पे हमें यह मिलता है छोटू सा color pencil pack जो कि यहां पे 6 colors का मिलता है और इसका price है 12 rupees और देखिए यह कितना amazing pencils है इसमें यह mini pencils हमें मिलती है इसमें भी brown, black, yellow, red, green and sky blue color यह 6 colors हमें मिलते हैं अब next मेरे पास यहां पे है एक यह eraser का pack जो कि यहां पे हमें मिलता है एक delicious western restaurant का look eraser pack चलिए इसको भी open करते हैं इसमें मुझे 4-4 erasers मिल रही है जो कि खाने पीने की look की eraser है देखिए इसके back side पे भी past food लिखा हुआ है इसको open करते ही यहां पे मुझे मिल जाएगा यह चार-चार eraser eraser जो कि यहां पे रही है कुछ ऐसी eraser जिसमें सबसे पहले मिलती है यह ice cream eraser जिसको हम यहां पे handle को पकड़ के ice cream खा सकते हैं जिसमें मुझे यहां यह pink and green color के लुग में eraser मिल रही है दूसरा मुझे यह मिलती है एक और ice cream जो कि है यहां पे corn वाली ice cream जो कि यहां पे बहुत सारा strawberry flavor का ice cream है और next यहां पे है यह pizza slice जो कि एक pizza slice है जिसको खाएंगे तो yummy yummy pizza है यह हमारे लिए और यह है mini cola जिसमें यह है coca cola भरा हुआ और वो भी straw के साथ यह चार यहां पे खाने पिने की erasers जो कि है fast food eraser next मैं पास यहां पे है last but not the least यह पूरा एक green color का stationary pack जिसमें हमें मिलते है यह dragon के look वाला dinosaur के look वाला यह एक pack जिसके उपर यहां पे पूरा theme बना हुआ है इसका house इसका farm और यह देखे यह पूरा रास्ता इसके उपर बना हुआ है और यह पूरा एक pack यहां पे है जो कि बहुत amazing है इसको हम open करेंगे open करते ही इसमें क्या-क्या मिलता है चलिए देखते हैं इसके अंदर हमें मिल जाता है यह बहुत सारा product सबसे पहले यह पूरा stationary pack जिसमें यह पाद हमें मिलता एक geometry box और एक fight board जहां पे चलिए इसको देखते हैं कैसे use करते हैं तो यह pack हो गया है पूरा खाली तो सबसे पहले हमें मिलता है यह board जो की है यहां पे पूरा dinosaur की look का बना हुआ board जिसमें हम यहां पे बहुत कुछ लिख सकते हैं और back side में हमें मिलता है practice writing जिसके उपर हम memos, memos और यहां पे देखिए alphabets और tables हमें यहां पे digits लिखे वे मिल रहे हैं इसके साथ हमें मिलती हैं यहां पे दो white board marker और rocky add duster के साथ यह देखिए यह है दो white board marker with duster इसमें से एक marker हम यूज करके देखते हैं अपने इस pack के उपर तो यह हमारा white board इसके उपर हम अपना channel कर नाम लिखेंगे kkfun और आप इसको subscribe कीजिए और यह है duster जिससे हम इसको यहां पे remove कर सकते हैं और देखिए यह कितना clean हो गया है इसमें कुछ भी blackness नहीं है तो यह amazing सा पूरा एक white board और यह हमारा उसके साथ marker next हमें इसमें मिलता है यह एक pencil box जो की है पूरा green color के look में और इसके उपर भी पूर यह dinosaur के look बनी हुई है और back side में यहां tables और alphabets में मिलते हैं इसको open करने के लिए यह रेखिए कुछ ऐसे open हो जाता है जिसमें हम अपने सारी stationery रख सकते हैं इसमें अभी हम अपने stationery भी रखेंगे तो जो की सबसे पहले हमें देखिए यहां पे मिलती है यह 3 pencils जो की है light green and dark green look में और यह भी dinosaur look में मिल रही है जिसमें हमें यह 3 काफी पकी pencils मिल जाती है यह रेखिए तो यह 3 pencils जो की यहां पे light and dark green look में मिलती है next इसके अलावा हमें इसमें मिलता है एक eraser जो की है यहां से white color का काफी big eraser और इसके उपर भी यहां पे पूरा यह character styling है और इसके बाद हमें क्या मिलता है चलिए देखते हैं इसके बाद हमें मिलता है यह एक zigzag sharpener चो की है इस तरीके से और यह zigzag look में हमें यह पूरा sharpener मिल जाता है इसको easily आप grip कर सकते हैं और अपनी pencil sharpen कर सकते हैं next इसमें हमें मिलती है यह दो fishes जो की है यहाँ पे grippers तो यह fishes जो है grippers हैं जिसमें हम अपने pencil डाल करके gripping कर सकते हैं यह दो हमें यहाँ पे मिलती हैं देखें यह पूरी pencil box में हमारा सारा stationary आ गया है इसके बाद हमें मिलती है यहाँ पे एक scissor जो की है green color की यहाँ पे green and light green look में जिससे easily आप अपने paper cutting वगेरा कर सकते हो और last but not the least इसमें मिलता है एक यह diary चोकी है यहाँ पे spiral notebook जिसमें हम अपने पूरी details यहाँ पे लिख सकते हैं और इसके अंदर हमें मिल जाते हैं बहुत सारे pages तो इसमें बहुत कुछ आप work कर सकते हो तो आज की वीडियो कैसी लगी guys अच्छी लगी हो तो ज़रूर हमें बताईए का comment करके बेदे हैं आप से नेक्स वीडियो में till then take care of yourself and bye